नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में आज खबरें क्या-क्या हैं रुक करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का सुविचार। जब आप फिक्र में होते हैं तब आप जलते हैं, लेकिन जैसे ही आप बेफिक्र हो जाते हैं तो दुनिया जलने लगती है। तो चलिए इसी पॉजिटिविटी के साथ अब खबरों का भी रुख कर लेते हैं। जम्मू एयरबेस पर हुए ड्रोन हमले के बाद पीएम मोदी ने रक्षा मंत्री rajnath singh, गृह मंत्री amit shah, नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी के साथ बैठक की। इस बैठक में जम्मू अटैक पर चर्चा हुई और मंत्रियों के साथ ड्रोन नीति पर भी मंथन किया गया। बता दें कि ड्रोन के सिविल यूज को लेकर एक नीति पहले से ही पाइपलाइन में है। जम्मू कश्मीर में हुए ड्रोन हमले के बाद से सुरक्षा के कुछ पहलुओं पर फिर से विचार करने की जरूरत है। सुरक्षा संबंधी मसलों पर चर्चा के लिए ये बैठक तय की गई थी। बता दें ड्रोन के इस्तेमाल को लेकर प्रस्तावित नीति में कहा गया है कि सिविलियंस द्वारा ड्रोन का इस्तेमाल जारी रहेगा, लेकिन सुरक्षा के लिहाज से एक सख्त क्रियाविधि जारी रहेगी। सुरक्षा के लिहाज से कुछ इलाकों में ड्रोन के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई जा सकती है। इसके अलावा बैठक में नागरिक उपयोग के लिए भी संबंध किए जा रहे ड्रोन के संबंध में सुरक्षा उपायों पर भी चर्चा की गई। हाल ही में जारी गाइडलाइंस के मुताबिक नागरिक उड्डयन मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए एक अनमैन्ड एयरक्राफ्ट सिस्टम रूल 2021 के तहत 250 ग्राम से कम वजन के साथ ड्रोन उड़ाने के लिए लाइसेंस या अनुमति की जरूरत नहीं होती है। ऐसे में नो फ्लाइंग जोन है जहां ड्रोन उड़ाने की मनाही है। जम्मू एयरबेस हमले मामले की शुरुआती जांच में बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल जांच एजेंसियों को शक है कि इस हमले में चीन में बने ड्रोन की मदद ली गई थी। चीन ने पिछले दिनों drone pakistan को दिए थे और वहां से पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियां आईएसआई ने ये ड्रोन आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा को मुहैया कराए थे। इस हमले में सेना की खुफिया आंतरिक जांच भी जारी है। बता दें केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जम्मू एयरबेस मामले की जांच आधिकारिक तौर पर केंद्रीय जांच एजेंसी एनआईए को सौंप दी है। एनआईए की एक विशेष टीम ने इस बाबत घटनास्थल पर पहुंचकर एयरफोर्स स्टेशन के बाहर लगे सीसीटीवी की फुटेज भी खंगालनी शुरू कर दी है। जांच एजेंसियों को शक है कि इस घटना से जुड़े लोग उस समय के आसपास एयरफोर्स स्टेशन के पास से निकले होंगे। साथ ही जांच एजेंसियों को इस मामले में चीनी कनेक्शन का भी शक है। वहीं नए आईटी रूल्स लागू होने के बाद से केंद्र सरकार और ट्विटर में तनातनी का माहौल बना हुआ है। इस बीच सूचना और प्रौद्योगिकी से संबंधित संसद की स्थायी समिति ने केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद और कांग्रेस के दिग्गज नेता शशि थरूर का ट्विटर अकाउंट लॉक किए जाने के मामले में दो दिनों के अंदर जवाब मांगा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक समिति ने पूछा है कि रविशंकर प्रसाद और शशि थरूर के ट्विटर अकाउंट क्यों लॉक किए गए थे। दरअसल कथित कॉपीराइट उल्लंघन के लिए ट्विटर द्वारा आईटी मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद का अकाउंट बंद करने के बाद संसदीय पैनल से शशि थरूर ने कहा था कि उनके साथ भी ऐसा ही हुआ था। शशि थरूर ने समिति को निर्देश दिया था कि रविशंकर प्रसाद और उनके अकाउंट पर रोक लगाने को लेकर ट्विटर से जवाब मांगा जाए। अब सरकार की ओर से ट्विटर से दोनों के अंदर जवाब देने के लिए कहा गया है। दरअसल 25 जून को ट्विटर ने एक घंटे के लिए रविशंकर प्रसाद का अकाउंट ब्लॉक कर दिया था और इसके लिए अमेरिका के कानूनों का हवाला दिया था। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक arvind Kejriwal मंगलवार को पंजाब पहुंचे। उन्होंने एक कार्यक्रम के दौरान कहा कि 2022 विधानसभा चुनाव में अगर पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी तो पहले ही आदेश में प्रदेशवासियों को 300 यूनिट प्रति परिवार मुफ्त बिजली दी जाएगी। साथ ही ऐसे लोग जिनके पुराने बिजली के बिलों में कोई गड़बड़ी थी या फिर अधिक बिल आने की वजह से वो लोग बिल जमा नहीं कर पा रहे थे तो उनके पुराने सभी बकाये पूरी तरह से माफ कर दिए जाएंगे। इसके साथ ही 24 घंटे बिजली देने का भी वादा किया गया है। हालांकि इस घोषणा के बाद उनसे पूछा गया कि पंजाब में कई कैटेगरी के परिवारों को पहले से ही 200 यूनिट फ्री दी जा रही है, अगर इन कैटेगरी वालों की यूनिट 200 से ज्यादा आती है तो जितनी ज्यादा यूनिट है उतनी ही बिल दिया जाएगा, जबकि दिल्ली में 200 यूनिट से ज्यादा आने पर पूरा बिल जाता है। ऐसे में केजरीवाल पंजाब वाला पैटर्न लागू करेंगे या दिल्ली वाला, ये देखने वाली बात होगी। वहीं हरिद्वार कुंभ मेले में कोरोना टेस्ट जांच फर्जीवाड़ा मामला सामने क्या आया कि प्रदेश के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत और पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत आमने सामने आ गए हैं। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा है कि ये फर्जीवाड़ा उनके कार्यकाल का नहीं है, तो वहीं पूर्व मुख्यमंत्री ने कह दिया कि न्यायिक जांच कराओ तो सब सामने आ जाएगा। एक ही पार्टी के पूर्व और वर्तमान मुख्यमंत्रियों के इस आपसी संग्राम में कुछ मंत्री भी वर्तमान मुख्यमंत्री के पक्ष में खड़े दिखे। वहीं त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कोरोना टेस्ट फर्जीवाड़े पर यह कह के आग में घी डाल दिया कि वो तो हट चुके थे, मौजूदा सरकार जाने इस मामले के बारे में। वहीं तीरथ सिंह रावत ने भी बिना लाग लपेट के जवाब दे दिया और कहा कि टेस्ट का काम देने का काम उनके सीएम बनने से पहले ही पूरा हो चुका था, मैंने तो मामले की सुगबुगाहट पर जांच बैठाई है। वहीं उत्तराखंड कोविड कंट्रोल रूम के प्रभारी डॉक्टर अभिषेक त्रिपाठी की पड़ताल में पहली नजर में निजी फार्मों की लगभग एक लाख जांच रिपोर्ट के फर्जी होने का संदेह जताया गया है। डॉक्टर त्रिपाठी ने सरकार को सौंपी अपनी रिपोर्ट में मामले को गंभीर बताकर इसकी विस्तृत जांच हरिद्वार के जिलाधिकारी से कराने की सिफारिश की है। तो Good Morning India में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.